नमस्कार दोस्तों, आज करनाल के सैक्टर -4 में आपके सामने है ऐतिहासिक धरोहर कोस मीनार। जी हाँ, ये कोस मीनार है। ग्रांड ट्रंक रोड के साथ ही शेरशाह सूरी ने कोस मीनारों का निर्माण करवाया था और प्रति कोस पे एक ये मीनार बनी हुई है। ये 15वीं सदी, 16वीं सदी में इनका निर्माण हुआ और आज भी ये इतिहास के जीवंत दस्तावेज साबित हो रहे हैं। जब यहाँ से गुज़रते हैं तो लगता है कि यहाँ ठहर करके इन दस्तावेज़ों को देखा जाए, इनको, इनके पास रुका जाए, ठहरा जाए। यही वो मीनार हैं जहाँ पे शेरशाह सूरी की, मुग़लों की सेना यहाँ पे ठहरती थी और कोई आकलन, अ, दूरी का आकलन उनके पास होता था। तो आज हम हैं करनाल के सैक्टर -4 में, आपके सामने ये, अ, कोस मीनार संरक्षित स्मारक कोस मीनार नमस्ते चौक करनाल, ज़िला करनाल, और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण चंडीगढ़ मंडल ने इसे संरक्षित, अ, स्मारक के रूप में, अ, घोषित किया है। और ये इस पे जो जानकारी लिखी हुई है आपके लिए, वो जानकारी पढ़ देते हैं। यह स्मारक प्राचीन स्मारक एवं पुरातात्विक स्थल व अवशेष अधिनियम 1958 के 24 के तहत राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है। यदि कोई भी स्मारक को क्षति पहुंचाता, नष्ट करता, विलग अथवा, अ, परिवर्तित करता, कुरूप करता, खतरे में डालता या दुरुपयोग करते हुए पाया जाता है तो उसे इस अपकृत्य के लिए 3 महीने तक का कारावास या पचास, अ, 5,000 रुपये तक का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है। तो ये जानकारी संरक्षित किया जाना इसका काफ़ी लाजमी है, क्योंकि, अ, ये दस्तावेज इतिहास के बारे में हमें जानकारी प्रदान करता है।
और KOS MINAR ट्रांसपोर्ट रोड कभी यहाँ के पा यहाँ से गुजरता होगा ग्रांड ट्रंक रोड, जिसे जीटी रोड भी कहते हैं। करनाल शहर से लगभग दो तीन किलोमीटर पूर्व में उनतीस दशमलव चार ज़ीरो उत्तर और सात सत्तर दशमलव ज़ीरो ज़ीरो पूर्व स्थित है। सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में सम्राट जहांगीर ने मुल्तान के फौजदार बाकिर खान को आदेश दिया कि वह दूरी दिखाने के लिए आगरा से लाहौर के पुराने शाही मार्ग पर प्रत्येक कोस तीन दशमलव बीस बीस दो ज़ीरो किलोमीटर पर एक कोस मीनार मील पत्थर खड़ा करें। उन्होंने दर्ज किया कि उनके क्षेत्र के दौरान प्रत्येक कोस पाँच हज़ार गज के बराबर था। कोस मीनार प्लास्टर से ढके वर्गाकार चबूतरे पर खड़ी ईंटों की संरचना है। प्रत्येक मीनार के मीनार एक पतले अष्टकोणीय आधार से ऊपर उठती है, जिसे एक मोल्डिंग द्वारा ऊपरी गोलाकार भाग से अलग किया जाता है। इनके शिखर के नीचे छोटी आलों की कुछ पंक्तियाँ हैं, जो दियों की रोशनी के लिए थी थीं। मुग़लों के दौरान इन मार्गों का उपयोग उनके व्यापक साम्राज्य को नियंत्रित करने के लिए किया जाता था और यह व्यापार के लिए जीवन रेखा थी। इसके ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए अधिसूचना संख्या एक हज़ार आठ तीन दिनांक द्वारा इसे राष्ट्रीय महत्व के स्मारक के रूप में संरक्षित घोषित किया गया। तो ये स्मारक और काफ़ी महत्वपूर्ण स्मारक यहाँ पे इनके जो इसमें जो सुराख दिखाई दे रहे हैं, यहाँ कबूतरों के आशियाना है अब। और यदि हम आ, बात करें भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की, उसने यहाँ पे इसके चारों ओर चबूतरे बैठने के लिए या इसके आ, आ, ये बनाया है ताकि यहाँ पौधे रोपे जा सकें। पौधे भी रोपे गए हैं, लेकिन यहाँ पे कांग्रेस घास घास का इस समय साम्राज्य है और भांग खड़ी है और झाड़ झंखाड़ खड़े हैं और इसमें पॉलीथीन आदि आदि भी गंदगी भी डली हुई है। तो इसे संरक्षित करने का जो तरीका है, यहाँ कोई यदि कर्मचारी यहाँ पे तैनात किया जाता है तो हमें लगता है कि इसे ज़्यादा अच्छे ढंग से सुरक्षित रखा जा सकता है। और ये कोस मीनार एक महत्वपूर्ण स्मारक है। शेरशाह सूरी ने निर्माण करवाया था ग्रांड ट्रंक रोड का, जो दुनिया का बहुत बड़ा विशाल सड़क मार्ग था। और बाद में मुग़लों ने इसके साथ तीन दशमलव दो ज़ीरो किलोमीटर की दूरी पे जो एक कोस के रूप में चिन्हित होता है, उसके साथ साथ कोस मीनार का निर्माण करवाया। और आज ये जिस हालत में है, ख़ास तौर से नमस्ते चौक सैक्टर चार करनाल का जो ये कोस मीनार है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। और यदि अन्य चित्रों को कोस मीनारों के अलग अलग स्थानों पे, लाहौर में, तरावड़ी में, करनाल में और कोस मीनार हैं, करनाल ज़िला में करीब दस कोस मीनार हैं, पानीपत, रोहतक, अलग अलग स्थानों पे कोस मीनार हैं और उनकी स्थिति अलग अलग तरह से है। उनके जो संरचना है वो भी कई बार अलग अलग पाई जाती है, लेकिन हम दिखा रहे हैं आपको सैक्टर चार नमस्ते चौक करनाल का कोस मीनार। और ये कोस मीनार <clears throat> आपके सामने है। इसके साथ इसके चारों तरफ बनाए गए जो क्यारियाँ हैं वो काफ़ी बेहाल हैं और ये हमारी धरोहर है। इस धरोहर के संरक्षण के प्रति बेरुखी तो चारों तरफ पसरी हुई नज़र आती है। इन्हें सुरक्षित रखना, इन्हें बचाना काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य है जो हम सबको करना है, समाज को भी करना है। लेकिन सरकार और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का भी एक दायित्व है कि वो इसके संरक्षण के लिए विशेष तरह के उपाय करें, योजना बनाएं और उसे लागू करें। तो साथियों, वीडियो ये आपको दिखा रहे हैं, यहाँ से गुज़रते हुए लगा के ये वीडियो बनाई जानी चाहिए। आपकी इस पे क्या राय है, आ, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखेंगे, बात बताएंगे तो अच्छा लगेगा और हौसला बढ़ेगा हमारा कि हम इस तरह की जो दस्तावेज़, इस तरह के जो धरोहरें हैं, उन्हें हम आपके सामने लेकर के आएँ। आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।